नमस्ते, प्रणाम, हर हर महादेव, जय श्री राम। सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आज मैं रोज की बात आप सबके समक्ष लाइव आया हूं। तो आज हमारा लाइव आने का कारण है शिक्षा। तो जब मैं बचपन में पढ़ाई कर रहा था तो शिक्षा पे मैं एक गीत गाया करता था, जिसे हमारे बड़े पिताजी ने बड़े ही अ, सही ढंग से लिखा था और एकदम खाटी भोजपुरी में लिखा था। उसको मैं आप लोगों के समक्ष परोस रहा हूँ। यही गीत गा कर गा गा करके हम अ, समाज में आप सबके स- समक्ष मैं आया भी हूँ। और शिक्षा अगर नहीं है तो हम समाज में जीवित नहीं रह सकते, एक पशु के समान है। तो आइए मैं खाटी भोजपुरी में एगो आप सबके भाव सुना सुनावत बानी और आई सुनिए आप सब। तो भाव बा हम्म, हो बिना विद्या के हमार दुर्गतिया होई गे राम। जब आप शिक्षित नहीं रहेंगे तो आपके समाज में हमेशा दुर्गत होगी, आपका लोग शोषण करेंगे, आपका लोग तिरस्कार करेंगे। हो बिना विद्या के हमार दुर्गतिया होई गे राम, दुर्गतिया होई गे राम, दुर्गतिया होई गे राम, बिना विद्या के हमार दुर्गतिया होई गे राम। और दुर्गत कैसे होती है? हर एक दिना हम गैन कचहरी रहा मुकदमा जारी, हर एक दिना हम गैन कचहरी रहा मुकदमा जारी, हर पेशकार जब पेश किहिन तब बैठन कुर्सी टारी, कनवा पकड़ के दिहिस निकारी, दुर्गतिया होई गे राम, दुर्गतिया होई गे राम, दुर्गतिया होई गे राम, बिना विद्या के हमार दुर्गतिया होई गे राम। अरे एक दिना हम गैन सिलेमा रहा घोड़ के सवारी, हर एक दिना हम गैन सिलेमा रहा घोड़ के सवारी, और हम जानन की ऊपर आई खींच के लठिया मारी, हमके दहले खूब लतियाई, दुर्गतिया होई गे राम। हो बिना विद्या के हमार दुर्गतिया होई गे राम। इसलिए शिक्षा बहुत ज़रूरी है। हम पढ़े रहेंगे तो हम अपना खुद का विकास कर सकते हैं और शिक्षा कभी चोरी नहीं हो सकती है, शिक्षा को कोई चुरा नहीं सकता है, शिक्षा को कोई लूट नहीं सकता है। इसलिए हर व्यक्ति को शिक्षित होना चाहिए और आप सब खूब पढ़िए, खूब बढ़िए, यही हमारी शुभकामना है। सभी साथियों को प्रणाम, हर हर महादेव। आपका Amresh Pandey Amrit सबको प्रणाम कर रहा है। बहुत बहुत आभार।